आज हम आपको layout tab के paragraph option के अंतरगत line and page break के सभी option की जानकारी दे रहे हैं जब भी हम Microsoft Word में काफी सारा data input करते हैं तो हमारा data काफी सारे pageों में split out हो जाता है ऐसे situation में हम pagination की साहता से अपने सभी paragraph को adjust कर सकते हैं आईए देखते हैं कैसे पिछली video में हमने page layout के indent और spacing option के बारे में आपको बताया था इस video में हम paragraph setting के line and page break option के बारे में बात करेंगे आप यहाँ पर देखेंगे आपको यहाँ पर pagination का एक option आपको दिखाई देगा जिसमें आपको चार option यहाँ पर दिखाई दे हम एक किक करके इन सभी चार option को clear करेंगे और साथ ही formatting expectation का भी हम यहाँ पर use सिखेंगे तो सबसे पहले हम बात करते है video orphan control की कि इसका किस तरीके से use किया जाता है आप देखेंगे उदारंग के लिए हमने यहाँ पर एक data input किया हुआ है और इस data को input करने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे अब हम यह चाहते हैं कि जो भी हमारा page number 1 पर paragraph की line यहाँ पर रहे गई है उस वाले paragraph को मैं नीचे की तरफ अर्जस करना चाहता हूँ तो उसके लिए हम यहाँ पर video का use करेंगे इसके बाद अगर हम बात करते हैं orphan control की तो नीचे की तरफ आप देखेंगे हमने इसके लिए भी एक example यहाँ पर तयार किया हुआ है अब यहाँ पर orphan किस थरीके से काम करता है जैसे अब यहाँ पर देखेंगे हमारे पास page number 2 पे काफी सारे paragraph हैं जैसे मालीज़े हमने 5 line यहाँ पर लिखे हुई है और page number 3 पर हमारे पास यहाँ पर एक line है अब इस वाली line को अगर मैं page number 2 पर adjust करने की कोशिश करूँगा तो यह adjust नहीं होगी क्योंकि अगर यहाँ पर space होता तो यह by default अपने यहाँ पर adjust हो जाती अब इस situation है हमें क्या करना होगा हम यहाँ पर orphan control का यहाँ पर use करेंगे जिसकी साहिता से हम इस paragraph की एक line को page number 3 पर shift कर देंगे जिससे हमारा data यहाँ पर बुरा दिखाई नहीं देगा तो यह दोनों ही काम आपके एक ही option की साहिता से हो जाएंगे तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर वीडियो औरफन control की यहाँ पर आपको वीडियो औरफन control का य्यूज करने के लिए सबसे पहले paragraph की किसी भी line पर यहाँ पर आपको click करना होगा क्लिक करने के बाद आप Layout tab में यहाँ पर Paragraf Setting पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको Video Orphan Control का एक option आपको दिखाएं देगा इस पर जैसे आप टिक करेंगे टिक करने के बाद नीचे जैसे आप Ok button पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपकी वो जो line हमारे page number 1 पे थी वो यहाँ से page number 2 पे shift हो चुकी है तो इस तरीके से आप यहाँ पर video का use कर सकते हैं अब मैं आपको बताता हूँ और son का किस तरीके से use होता है तो इसके लिए हम वापस से data को control Z करके जैसा था वैसा ही बना देते हैं नीचे की तरफ जाएंगे तो नीचे की तरफ जाने के बात यहाँ पर आपको paragraph के जिसी भी word पे click कर देना है कहीं पर भी आपको click करके सीधिये उसी setting पर वापस से जाना है और फिर से उसी option को select करके यहाँ पर जैसे आप OK बटन पर click करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ की एक line हमारे page number 3 पर shift हो गई है तो इस तरीके से आपका data जो है वो odd दिखाई नहीं देगा तो इस तरीके से आप video orphan control का यहाँ पर use कर सकते हैं नीचे की तरफ अगर आप जाएंगे तो आप देखेंगे हमने यहाँ पर दूसरा option यहाँ पर लिखा हुआ है keep with next का अब keep with next का किस तरीके से use किया जाता है तो इसके लिए आप देखेंगे हमारा जो document है वो कुछ इस तरीके का है आपको वापस से page layout के उसी setting पर जाना है और यहाँ पर आप देखेंगे आपको यहाँ पर दूसरा option दिखाई देगा keep with next का इसको आपको टिक कर देना है इस पर टिक करने के बाद video orphan control को आप यहाँ से अटा दीजे हटाने के बाद आप यहाँ से जैसी OK बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपका जो heading था वो यहाँ पर page number 3 से अट करके page number 4 पर यहाँ पर shift हो चुका है तो इस तरीके से आप इस option का भी use कर सकते हैं हम वाटपा से कंडोल Z करते हैं और next option की और बढ़ते हैं नीचे की तरफ अगर हम जाएंगे तो यहाँ पर भी हमने इसका एक example यहाँ पर create किया हुआ है यहाँ पर आप देखेंगे जो हमारा next option है वो है keep line together अब इसका किस तरीके से यूज किया जाता है आप यहाँ पर देखेंगे इसका भी example हमने बना रखा है paragraph को highlight करके माल लिजए कि हमारे पास page number 4 पर 4 line है और page number 5 पर यहाँ पर 5 line है अब basically मैं यह चाहता हूँ कि हमारे page number 4 पर जो भी paragraph है यह चारो paragraph हमारे page number 5 पर यहाँ पर shift हो जाए अब आप कहेंगे कि यह काम हमारा पहला option भी कर सकता है video orphan control तो हमें इस option की क्या जूरत पड़ी basically आपको मैं clear कर दूँ कि video orphan control तभी काम करता है जब आपके पास उपर सिर्फ एक line बची हो और नीचे आपके paragraph हो या फिर उपर आपके पास paragraph हो और नीचे आपके पास take line बची हो इन दोनों ही situation में video orphan control काम करता है अगर आप यहाँ पर video orphan control काई यहाँ पर use करेंगे तो इसका कोई भी effect इसके उपर नहीं पड़ेगा मैं आपको practical तरीके से दिखा देता हूँ और नीचे की तरफ आपके पूरा paragraph हो तो यह count करेगा और या तो ऊपर की तरफ आपके पास काफी सारे paragraph हो नीचे की तरफ आपके पास take line बची हो तो उस situation में यह काम करता है तो अब इसको किस तरीके से हमें adjust करना है उसके लिए हमें इस paragraph में से कहीं पर भी click कर देना है click करने के बाद उसी setting पर हमें वापस से click करना है और यहाँ पर आप देखेंगे आपके पास जो next option आपको दिखाई देगा वो है keep line together इसको आपको tick करना है इसको आपको tick करने के बाद नीचे की तरफ आपको दिखाई देगा okay का यह option जैसे आप okay बटन पर click करेंगे तो आप देखेंगे आपका वो पूरा का पूरा paragraph हमारे page number 4 से shift हो गया page number 5 पे तो इस तरीके से आप इस option का भी use कर सकते हैं यह हमारे पास बहुत सारे pages हैं और अब मैं इस वाले page को blank रखना चाहता हूँ और इसके बाद जो यह data है मेरा इस पूरे के पूरे data को मैं next page पर shift करना चाहता हूँ तो इसके लिए हम यहाँ पर page break before का यहाँ पर use करेंगे इसके लिए आपको same यहाँ पर click करके रखना है और उसके बाद उसी setting पर वापस से click करना है और यहाँ पर आपको page break before का एक option दिखाए देगा इस पर आपको tick करना है इस पर tick करने के बाद यहाँ पर आपको ok बटन पर क्लिक कर देना है, जैसी आपके यहाँ पर OK बटन पर टेक करेंगे, तो आप देखेंगे आपका जो डेटा था, पेज नमबर 5 से, यहाँ पर पेज नमबर 6 पर शिफ्ट हो चुका, अब बिसिकली इस डेटा को अगर मैं पेज नमबर 5 पर वापस से शिफ्ट करने की कोश कोशिश करूँगा, तो यह बिसिकली शिफ्ट नहीं होगा, मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे मालीजे मैं आपर व्यूपर चले जाते हैं, और व्यूपर जाने के बाद, यहाँ पर multiple page का अप्शन आएगा, इस पर हम टेक कर देते हैं, इस पर क्लिक करने के बाद आप आप देखेंगे, हमारे पास काफी सारे pages का views आप के सामने represent हो जाएगा, और उसके बाद मैं इस data को अगर यहाँ से cut करके, इस page पर shift करने की कोशिश करूँगा, मालीजे मैं ने यहाँ पर इसको select किया, और यहाँ से control X करके, इसको cut कर दिया, cut करने के बाद page number 5 पर लाकर क इसको जैसी हम यहाँ पर paste करेंगे, तो आप देखेंगे, यहाँ पर पेस्ट होने के बजाए, यह shift होगा हमारे वापस से page number 6 पर, यानि कि यह data हमारा वापस से इसके ओपर adjust नहीं होगा, क्योंकि हमने page break before का use कर दिया, यानि यहाँ से हमारा जो page है, वो break हो चुका है, यह यहाँ पर अगर आप enter करके कुछ भी type करने की यहाँ से कोशिश करेंगे, तो आप type कर सकते हैं, लेंगे जो हमारा पुराना data होगा, अगर आप उसको यहाँ पर adjust करने की कोशिश करेंगे, तो वो यहाँ पर adjust बिल्कुल भी नहीं होगा, तो इस तरीके से आप इन सभी option का यहाँ पर यूज कर सकते हैं, इसके बाद हम बात करते हैं next option की, तो next option के लिए हम वापस से उसी setting पर जाते हैं, अब यहाँ पर देखेंगे हमारा जो next option है, formatting expectation और इसमें आपको सबसे पहला option दिखाए देगा, service line numbers का, अब इसका किस तरीके से यूज किया जाता है, तो इस इसके लिए सबसे पहले हमें पूरे document में line number insert करना पड़ेगा, line number को insert करने के लिए आपको जाना है, यहाँ पर लियाओ टैप पर और यहाँ पर आपको एक option दिखाए देगा line numbers का, इसमें आपको एक option दिखाए देगा continuous का, इन सभी option के बारे में मैंने एक detail वीडियो करके, यह last हमने जितनी भी lines यहाँ पर insert की है, उन सभी के आगे page number आपके सामने represent हो रहा है, अब बैसी कि मैं यह चाहता हूँ कि जो भी हमारी line numbers है, मां लीजे एक, दो, तीन के बाद यहाँ से 4 और 5, 6 को मैं यहाँ से हटाना चाहता हूँ, और मैं चाहता हूँ, तीन के ब अंदर आपको option दिखाई देगा, suppressed line numbers का इसको आपको tick कर देना है, इस पर tick करने के बाद, यहाँ नीचे जैसे आप OK बटन पर click करेंगे, तो इसके बाद आप देखेंगे paragraph first में आप देखेंगे 123 का number है हमारे पास, उसके बाद दूसरे paragraph को इसने छोड़ दिया है, तीसरे paragraph से आपका line number यहाँ पर start हो चुका है, 4567 करके, तो आपके इस paragraph से line number यहाँ से हट चुका है, तो इस option का इस तरीके से use किया जाता है, इसके बाद बात करते हम next option की, तो next option को use करने के लिए हम सबसे पहले line numbers को यहाँ से आटा लेते हैं, तो उसी setting पर वापस जाएंगे, और यहाँ पर आपको एक option दिखाई देगा, don't hyphenate, अब hyphenate का किस तरीके से use किया जाता है, जैसे माल लिजे हमारे पास यह document है, इस polar document को हम control A करके select करते हैं, और home tab से जाकर के इसको यहाँ से justify कर देते हैं, justify करने के बाद, आप देखेंगे हमारे जो document का sequence है, वो left side से भी equal हो पाता, तो उसके लिए यहाँ पर एक hyphen का निशान लग करके बाकी letter का जो word होता है, वो यहाँ नीचे लिख दिया जाता है, तो इसको कहता है hyphenate, जैसे माल लिजे अभी आप इस document में आप देखेंगे, तो यहाँ पर कहीं पर भी hyphenate का यहाँ पर use नहीं हुआ है, तो इस हम अपने paragraph पर आजाते हैं, और यहाँ पर चेक करते हैं कि क्या कहीं पर hyphenate का यहाँ पर use हुआ है, तो आप देखेंगे, यहाँ पर keyword के अंदर hyphenate का यहाँ पर use हो चुका है, आप देखेंगे, की आपका यहाँ पर है, उसके बाद यहाँ पर hyphen का निशान है, और उसके आपका यहाँ पर दिखाए दे तो इस तरीके से हमारी document में कई जगा पर hyphenate का यहाँ पर यूज हो चुका है तो आप मैं यह चाहता हूँ कि जो हमारा यह second number का paragraph है इसमें किसी भी तरीके का कोई भी hyphenate यूज दा हो तो उसके लिए हम उस option का यहाँ पर करेंगे तो इसके लिए आपको इस paragraph पर क्लिक करना है और वापस से आप चाहें तो होम टैप पर भी आप paragraph वाली setting पर क्लिक करेंगे तो वापस से आपका यह option खुल जाएगा और यहाँ पर आने के बाद आपको क्या करना है यहाँ पर डॉंट हैपनेट को करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर हमारा हइपनेट लगा हुआ है design का यह specification यहाँसे हट जाएगगा तो हम जैसे यहाँ पर होगे बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर गल्छो सिथे design जो था व Barnes यहाँपर आपके सामने represent हो गया आपिनेंट का जो निशानता वो यहां से remove हो गया और हमारा जो text हा वो नीचे की line में adjust हो गया तो इस तरीके से आप इनके सभी option का यहाँ पर use कर सकते हैं अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को like कमें शेर जरूर कीजेगा धन्यवाद